हाँ साथियों, आइए गौर करते हैं जो महाभारत से ये कथा ली गई है, अर्जुन की पहली शादी कैसे और किसके साथ हुई है। मैं गायक रोहित यादव, जो ग्राम कनिकपुर से। एक बार भगवान श्री कृष्ण अर्जुन के साथ में बैठे थे। अर्जुन से कहा चलो कहीं घूम के आते हैं। अर्जुन ने कहा ठीक है भैया। कि यसुचारे लगे और अर्जुन तो चले। सत्यभान कि यसुचारे लगे और अर्जुन तो चले, रथ आके रहे वो गिरधारी। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को बैठा लिया। यसुचारे लगे और अर्जुन चले, है रथ आके रहे वो गिरधारी। अर्जुन तो रथ पर बैठ गए, फिर मन में मगन भय प्यारी। भगवान श्री कृष्ण के साथ अर्जुन चलते जा रहे हैं, रथ में बैठे हैं। भगवान बहुत सुंदर बातें कर रहे हैं, अर्जुन भी बातें करते जा रहे हैं। तो होने वाला क्या था दोस्तों, आज जेठ मास की धूप बड़ी, अर्जुन को प्यास लगी भारी। सोई यमुना मैया की धार देखी, अर्जुन ने बात सोई उचारी।
जब अर्जुन चलते जा रहे हैं तो ज्येष्ठ मास की धूप रहे तो अर्जुन से एक बात कही। जेठ मास की जब धूप लग रही थी तो अर्जुन बोले, प्रभु हमें प्यास बहुत तेज लग रही है। तो भगवान बोले, यमुना मैया यहीं पर है, तुम जल पी लो। मगर यमुना मैया का घाट बहुत दूर था। अर्जुन बोले, प्रभु वहां तक रथ जा नहीं सकता है, हम पैदल भी नहीं जा सकते। कन्हैया बोले, क्यों नहीं, जाओ। अर्जुन पैदल चलते जा रहे हैं तो उस घाट पर एक चीज देखी सत्यवान, बहुत सुंदर, इतनी सुंदर थी वो लड़की। अरे जो हरी भरी फुलवारी थी बेटा, अर्जुन ने बात उचारी थी वो। अर्जुन उस घाट पर आ तो गए, सामने देखा एक बहुत सुंदर लड़की है। अर्जुन दिल में विचार करने लगे, धर्मेश भाई बाजी बा गंगई कितनी सुंदर है, खास हमारी पत्नी होती तो बात ही अलग होती। सो बादे रही फुलवारी है दादा, बाकी बात कछु निराली है बाबा। अर्जुन ने जब देखा खासिया हमारी पत्नी होती तो बात ही कुछ अलग होती। अर्जुन पास चलते जा रहे तो अर्जुन ने एक बात पूछी, का है तुम्हारा नाम क्या है, कहाँ की रहने वाली हो, बड़ी सुंदर देखने में लगती हो। तो बोल लड़की, तुम्हारा काम क्या है? तुम्हारा काम क्या है? बोले, बाबा होने वाला क्या था, वो अर्जुन किने न बाली नजरिया। बाबा अरे न बाली नजरिया मारी आई रे न वाली नजरिया।
अर्जुन दिल में विचार कर रहे हैं, खास ये हमारी पत्नी होती कुछ बात ही अलग होती। अरे मारी आई रे नैना वाली नजरिया, मारी आई रे नैना वाली नजरिया। आहा बाजी बा बाबा जी, बात ही कुछ अलग होती है। अर्जुन की बात अलग है, मगर ऐसी युग में देख लीजिए। अरे ब्रह्मा को मारी आई, अरे विष्णु को मारी गई, ब्रह्मा को, हाँ, अरे ब्रह्मा को मारी आई, अरे विष्णु को मारी आई, ब्रह्मा को सत्यवान, अरे नारद को गलुआ, अरे नारद को गलुआ घुमाई आई रे नैना वाली नजरिया। अर्जुन खड़े खड़े विचार कर रहे हैं बाजीबा। खैर आप लोगों के समक्ष ऐसे ही प्रोग्राम लाते रहेंगे। ये भी आप अर्जुन की पहली शादी गुड़का के साथ में कैसी हुई ये हम आपको बताने के लिए जा रहे हैं, जो श्रीमद् भागवत से ये प्रसंग लिया गया है anshika cassette के सौजन्य से, और रिकॉर्डिंग दर्शा रहे हमारे बाबा जी हृदयेश यादव जी जो जैनामई से, संगीत सजा रहे सत्यवान यादव, और हमारे पास में बैठे हुए हमारे धर्मेश कुमार शास्त्री जो जैनामई से। बुजुर्गों से निवेदन है बड़े प्यार से ये सुनना हो। नैना बारी नजरिया मारी आई रे नैना बारी नजरिया, और अरे योगी को मार गई, संभोगी को मारी आई योगी को, हाँ अरे योगी को मार गई, संभोगी को मार गई योगी को। सीता मदन लाल को गलुआ, हाँ, मदन लाल को गलुआ घुमाई आई रे नैना वाली नजरिया। नारद जी विचार कर रहे, इधर अर्जुन खड़े खड़े विचार कर रहे, तो अर्जुन ने नाम पूछ लिया, भाई क्या है तुम्हारा नाम? तो लड़की बोली तुम्हारा काम क्या है, तुम यहाँ खड़ी क्यों हो? तो लड़की बोली हमारा गुड़का नाम है, हम सूर्य की पुत्री हैं और भगवान श्री कृष्ण के साथ में शादी करेंगे, इसलिए यहाँ खड़ी हैं। अब अर्जुन खड़े के खड़े रह गए, बाजी बाजी कलेश बहु तो बहु कैसो काय ए इतना देखो किधर देख रही हो तुम, मेरी एक आवाज सुना। बोले क्या तुम हमारे साथ शादी करोगी? और एक बात और हैगी, तुम भगवान श्री कृष्ण के साथ शादी तो कर लोगी मगर वहां सुखी नहीं रहोगे। बोली क्यों? क्योंकि पहले से ही उनकी 16,108 रानियां, पता ना है तो नंबर लगो क्या ना लगो है, सुना ना है। हाँ तो ऐसे करो तुम शादी कर ले। तो गुड़का बोली हमारे पिता ने बोला है कि शादी होगी तो उन्हीं के साथ होगी, नहीं तो नहीं होगी। वो अर्जुन दिल में विचार कर रहे सत्यवान, अरे दिन में पर न चैन, रात को नींद नहीं आती। हाँ अर्जुन दिल में सोच रहे हैं बाजी बाजी क्या करें, अगर खास करके हृदय भाई ये पत्नी हमारी होती तो बात ही कुछ अलग होती। अरे दिन में पर न चैन, रात को नींद नहीं आती, और गुड़िका के बारे में अर्जुन की धड़के छाती। धर्मेश दुल्हनिया मेरी बन जाएगी और चिंता सब मिट जाए, जान जा मेरी है जावेगी।
अर्जुन सोचते रहे। गुड़का ने कहा ऐसी कही भी आप चले जाइए, हम भगवान श्री कृष्ण के ही साथ में शादी करेंगे। अर्जुन बोले तुम हमें नहीं जानती हो, हम उनके मित्र हैं। गुड़का बोली हम तुम्हें अच्छी तरह से जानते हैं, तुम मित्र हो तो हुआ क्या, भाई हम तुम्हारे साथ नहीं शादी कर सकते। हाँ हाँ, मगर एक बात सुनो, शादी होगी तो हमारी भगवान श्री कृष्ण के साथ होगी, अन्यथा हम किसी के साथ नहीं करेंगे। अर्जुन मोह लटकाए उधर से धीरे से चले आए। भगवान बोले अर्जुन चेहरा तुम्हारा उदास क्यों है, क्या कुछ बात हो गई? बोले प्रभु बात कुछ नहीं हुई है, मगर एक बात प्रभु हम तुम्हें बात बताते हैं। अरे पनघट पे एक लड़की पाई। प्रभु हमने वहां पर एक बहुत सुंदर कन्या देखी और उसने कहा कि हम शादी करेंगे तुम्हारे साथ करेंगे, मगर मैंने उससे मना कर दिया। कन्हैया हंसने लगे, देखो कैसे मुंह फारे बैठे हैंगे। अरे पनघट पे मैंने एक लड़की पाई। सत्यवान अबाने बात कही बड़ी प्यारी, ब्याह करेंगे तुम संग करेंगे, ना रहे मैं कुआरी। अर्जुन कहने लगे बहुत सुंदर लड़की देखी है, अब्बा हम तो लव मैरिज के चक्कर में है भैया दरवेश, मगर हम ना करना चाहते हैं। अरे नैन चकोरी चाल छबीली, हाँ धर्मेश, अरे नैन चकोरी चाल छबीली, बाकी चाल बड़ी है प्यारी। कन्हैया ए बड़ी सुंदर है मम्मी कसम, मगर जा कहते ब्याह करे तुम्हारे संग करेंगे ना करेंगे। मदन लाल अरे नैन चकीली चाल छबीली, बाकी अदा लगे बड़ी प्यारी। अरे बोल कन्हैया का करे में बनाई ले घरवाली। अरे बोल कन्हैया का करे में बनाई ले घरवाली। और नाम तो उसका इतना सुंदर है, अगर जो मिठाई मिलाए तो ताऊ समीटो सत्यवान। बोले क्या नाम है? बोले गुड़ का नाम है, गुड़ का। अच्छा हाँ। अरे अर्जुन ने मने करी है। अर्जुन अपने ही मुंह से बड़ाई करते हुए बोले कन्हैया हमने तो बातें मना कर दी न, गंगा किस्म बात मुंह फारे बैठे थी हृदय से भैया। अरे अर्जुन ने तो मना करी है, बाकी हुए जातियां ख्वारी। अरे पनघट पे एक लड़की मिली है, शादी करे हमारी। इतनी बात अर्जुन कहते रहे, मगर भगवान बोले अर्जुन ये तो बात ठीक है तुम्हारी, मगर हमें लेवा के तो चली वहां पर, हम भी देखे कितनी सुंदर है। अर्जुन का मोह उदास हो गया। अर्जुन कहने लगे प्रभु तुम वहां जाके क्या करोगे? अर्जुन फिर दोबारा से चले गुड़का के पास में, एक बात कही, गुड़का एक बात सुनो। भगवान अर्जुन कहने लगे ये प्रभु हमने तो अपने मुंह से ही बड़ाई की है, मगर एक मेरा काम कर दो। बोले क्या? बनिया कैसे जबाला। प्रभु अगर हमारी इसके साथ शादी हो जाए तो बात ही कुछ अलग हो जाए। आरे बनिया कैसे जबाला और हमारी घरनी बनिया कैसे जबाला।
कन्हैया हंसने लगे, अर्जुन अभी तो तुम ये कह रहे थे कि हमने मना कर दिया मगर वो शादी के लिए तैयार थी, अब तुम क्या कह रहे हो? बोले प्रभु मन की जाने तन की जाने, जाने चित्त की चोरी, बाके हाथ में कांच भी जाके हाथ में प्रेम की डोरी। सत्यवान बनिया कैसे जबाला हमारी घरनी, बनिया कैसे जबाला। अब अर्जुन उस लड़की की बड़ाई करते हुए बोले, प्रभु आरे काली काली लट कजरारी जैसे नागिन कारी। हृदयेश बाबा चाल चले जा बड़ी प्यारी, नैनन की है बड़ी रसीली। हाँ बनिया कैसे जबाला हमारी घरनी, बनिया कैसे जबाला। कन्हैया बोले धीर रखो, होगा सो देखा जाएगा, कुछ उपाय करेंगे हम तुम्हारे लिए। बोले भगवान अगर भगवान ही तुमने जे काम ना करो तो हम तुमसे बड़ो बू ना जानेंगे। धर्मेश भैया अगर अब ब्याह ना बहुत अर्जुन भगवान ही, अब ऐसा करो कन्हैया तुम ही मजिया बन जाओ, हम आप ब्याह करवाए दो। बनिया कैसे जबाला हमारी घरनी, बनिया कैसे जबाला। और अर्जुन बड़ाई करते हुए बोले, प्रभु देखने में इतनी सुंदर, आंखें तो इतनी चमकीली हैं, जलगत दूध से ही डेला चमकत हुए। पतरी पतरी कमरिया बाकी बाएं बीच लगी कंगनी। सत्यवान ऐसो करो ब्याह है जावे, बन जाए मेरी कैसू सजनी।
हाँ बनिया कैसे जबाला हमारी घरानी, बनिया कैसे जबाला। अर्जुन चले जाते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने गुड़का को बहुत समझाया कि तुम चिंता मत करिए। गुड़का कहने लगी, प्रभु हमारे पिता ने ये कहा था कि तुम यमुना जी के तट पर रहना, तुम्हारे पति देव वहां मिल जाएंगे, मगर आप मिल गए, अब हमारे साथ शादी कर लो। तो एक बात कही, सुनो, ऐसा करिए तुम अर्जुन के साथ में शादी कर लो। वो कहने लगी है, आज सारी बात कही और लली तू सही बात मेरी मानो, और अर्जुन के संग में तुम भमरिया तो डारो। भगवान श्री कृष्ण गुड़का को समझाते हैं, हे बेटी ऐसा करिए तुम अर्जुन के साथ में भामरे डाल लीजिए, तुम्हारे पिता को मैं समझा लूंगा। धर्मेश भाई, अगर किसी से काम निकालना है, अगर कोई बात हो तो पहले उससे भाई बोल दो भाई। तो उस लड़की ने भाई अर्जुन से कही कि भैया कौन हो आप? कन्हैया जी ने कहा चिंता मत करिए, आप बात करिए। अरे बात कही है सही मान ले लली, बात मेरी प्यारी, बात मेरी प्यारी, बात मेरी प्यारी। बाबा अर्जुन के संग में रे वो तुम भमरिया डारी। मानो ना, समझाने लगे भगवान कन्हैया, बिटिया तर माना बानी है यार, अर्जुन की बन जाओ रानी है बेटी।
हाँ, बाके दिल के बीच समानी हो लाड़ो, मेरी बात सुन लो मानी है लाड़ो। इतनी बात भगवान कन्हैया ने कही तो बड़ी हंसी खुशी के साथ में गुड़का के साथ में शादी की जाती है। और अर्जुन और भगवान श्री कृष्ण लौट के आते हैं। बोलिए गोविंद भगवान की।